स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम एक बाँध सुरक्षा अधिनियम 2019 पास हुआ है राज्यसभा में, तो इसके बारे में चर्चा करने वाले हैं। चल रहा है, ओके, तो स्टार्ट करते हैं। देखिए 2019 में ये लोकसभा में पास हो चुका था, लेकिन अब जाके राज्यसभा में पास हुआ है। तो इसके अंदर क्या होने वाला है, इसके अंदर जो हमारे देश में जो डैम है उनकी सुरक्षा, उनका निरीक्षण या फिर उनको कैसे रखा जा रहा है, अगर वो टूट गए हैं तो उनको कैसे मरम्मत करनी है, इन सब चीज़ों के ऊपर एक विधेयक पास किया गया है। अब ये जो विधेयक पास किया गया है इसका विरोध स्टार्ट भी हो गया है, तमिलनाडु ने इसका विरोध भी किया है। सारी चीजें हम इसके अंदर कवर करने वाले हैं, भाई विरोध क्यों कर रहे हैं और ये इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, इसको लेकर इतना बवाल क्यों मच रहा है, तो ये सारी बातें हम चर्चा करेंगे इसी वीडियो के अंदर। ओके, तो कुछ बातें हम जान लेते हैं कि क्या-क्या इसके अंदर होने वाला है। यानी डैम, जब ये डैम के लिए इनको जो विधेयक आया है, बाँध सुरक्षा विधेयक, इसके अंदर क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीजें हैं। तो एक कमेटी बनाई जाएगी इसके अंदर, जिस कमेटी का नाम होगा राष्ट्रीय बाँध सुरक्षा समिति। और इस समिति के अंदर क्या होगा, जो सेंट्रल वाटर कमीशन यानी केंद्रीय जल आयोग के जो अध्यक्ष होंगे वो इस समिति के अध्यक्ष होंगे। एक तो ये हो गए, और 10 आईएएस लेवल के अधिकारी इसके अंदर शामिल होंगे, 7 राज्यों के प्रतिनिधि इसके अंदर शामिल होंगे, 10 तो केंद्र की तरफ से होंगे, 7 राज्यों की तरफ से होंगे और 3 एक्सपर्ट शामिल, शामिल होंगे इसके अंदर। अब ये करेंगे क्या, ये जो है, ये जो, जो समिति का कार्य क्या होगा कि मानदंड, मतलब कि रेगुलेशन तैयार करना, रूल्स तैयार करना कि ऐसी ऐसी चीजों को हमें फॉलो करना है, इस तरीके से अगर बाँध में अगर कोई नुकसान हो रहा है तो उसको ऐसे रोकना है, बाँध अगर टूट गया है तो उसके कारण क्या है, उस कारण को पहचानना है, सुरक्षा को बढ़ाना है, इन सब चीजों का काम ये समिति करने वाली है। अब इसके बाद एक है राष्ट्रीय बाँध सुरक्षा प्राधिकरण यानी नेशनल Dam Safety अथॉरिटी। अब ये क्या करने वाली है, अब ये इस समिति ने कोई काम बनाया, इसने बताया कि भैया ये ये रूल्स हैं, इसको फॉलो करना है, और इस चीज को फॉलो कौन करवाएगा, ये कमेटी, ये अथॉरिटी करवाएगी। अब इस अथॉरिटी के अंदर जो भी अधिक मतलब कि अधिकारी होगा वो एडिशनल सेक्रेटरी से नीचे नहीं होना चाहिए, सिंपल भाषा में कहूं आईएएस से नीचे नहीं होना चाहिए। तो ये होंगे इसके अंदर, और इनकी नियुक्ति केंद्र सरकार द्वारा की जाएगी। अब राष्ट्रीय बाँध सुरक्षा जो ये मतलब नेशनल Dam Safety अथॉरिटी है, एनडीएसए, अब इसका काम क्या हो रहा है कि एक तो ये जो समिति ने काम दिया है इसके अकॉर्डिंग ये काम करेगी, साथ ही साथ ये स्टेट Dam Safety ऑर्गेनाइजेशन इनके बीच में आपस में बैठकर इनके बीच में बात करेगी। अगर किसी राज्य के साथ अगर कोई मनमुटाव चल रहा है, किसी मालिक जिसने बाँध बनाया है उसके मालिक के साथ अगर कोई मनमुटाव चल रहा है, तो ये वहाँ पर बैठ के उनके साथ बात करके उस चीज को सुलझाएँगे। बाँध का, बांधों पे निरीक्षण, मतलब कि वो ये देखेंगे कि बाँध सही ढंग से यहाँ पर बने हुए हैं, यहाँ पे कोई टूट फूट नहीं है, इनका रख रखाव सही हो रहा है, तो ये सारे काम ये वाले ये करने वाले हैं। तो एनडीएसए को अब क्या है कि आ, कोई नई कंपनी आती है, कहते हैं कि हम एक बाँध बना सकते हैं या हम बनाना चाहते हैं, तो ये उनको अथॉरिटी या फिर कहें कि इनको मान्यता दे सकती है कि हाँ आप ये बना लीजिए, तो इसके पास ये काम हो गए। क्लियर। अब राज्य बाँध सुरक्षा संगठन, जैसे मैंने कहा स्टेट डैम सेफ्टी ऑर्गेनाइजेशन, यहाँ पर क्या है, इनको भी एक आ, कहा गया है कि स्टेट को कि आप एक स्टेट डैम सेफ्टी ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना करिए, जिसका काम क्या होगा कि निरंतर चौकसी बनी रहे कि देखिए डैम हमारे देश में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस हैं, अगर इनको कुछ भी होता है तो ये एक राष्ट्रीय तौर पर एक खतरा है एक तरीके का। मतलब कि अगर कोई आ, कहने की बात आती है कि अगर किसी ने हमारे देश में बांधों पर अगर मतलब कि जितने भी हमारे देश में बाँध है अगर उनको टारगेट किया तो काफी ज्यादा एक तरीके का नुकसान हो सकता है भारत को। अब इतना आसान नहीं है कि डैम को अगर कोई टारगेट कर रहा है, भाई डैम की सिक्योरिटी एक मतलब कि नेशनल सिक्योरिटी के लेवल के तरीके से की जाती है इसकी। तो ये कह रहे हैं कि आप एक काम करिए, एक स्टेट डैम सेफ्टी ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना करिए जो लगातार ये मतलब कि इसकी निगरानी करे और देखे कि सही सही इसका रखरखाव हो रखा है नहीं रखा है, इसके अंदर क्या क्या कमी आ रही है, एक डेटाबेस डेटाबेस तैयार करके दे। और ये सारा काम किसको करके देना है, national national dam safety authority को। इसको ये अपना सारा डेटाबेस इसको देगी। क्लियर। कौन देगा? State dam safety organisation. Clear. इस विधेयक के अंदर ये सब चीजें कही कही गई हैं, ये करना है। अभी आएँगे कि क्यों इसका विरोध हो रहा है। अब बाँध मालिकों का दायित्व, जो जो बाँध मालिक जो होते हैं, यानी जिन्होंने बाँध बनवा रखे हैं, उनके अंडर जो कंपनी आ रही हैं, जो जो कंपनी आ रही है जिन्होंने ये बनवाए हैं, तो उनको कहा गया है कि आप एक काम करिए, आप एक कमेटी बनाइए अपने यहाँ पर, और जो कमेटी क्या करेगी, जो मानसून सत्र से पहले या उसके बाद में या भूकंप आया, बाढ़ आई या कोई भी कोई भी अगर ऐसी कोई आपदा हो गई, संकट आ गया, तो वो तुरंत बाँध का जाँच करेंगे। उसकी जाँच पड़ताल करने के बाद वो रिपोर्ट पेश करेंगे अपनी। और एक आपातकालीन कार्य योजना भी तैयार करिए कि भाई आप इमरजेंसी के दौरान क्या क्या कर सकते हैं, और एक टाइम पीरियड के बाद आपको डैम की मतलब कि यहाँ पर निरीक्षण करना है, जाँच करनी है कि सही है, कहीं से कुछ टूट फूट नहीं है। या देखिए डैम जो है एक ऐसा नहीं है कि ये जो बना दिए तो ताउम्र चलते रहेंगे, इनकी भी एक लाइफ होती है। जैसे हमारे घर होते हैं, घर की भी एक लाइफ होती है, एक टाइम पीरियड बाद वो घसना स्टार्ट हो जाते हैं, वो गिरना, उनमें त्रेड आना, ये स्टार्ट हो जाता है। सेम इनके साथ भी होता है। तो इनका रख रखाव बहुत इंपॉर्टेंट है। तो कहा गया है कि आप एक, एक टाइम पीरियड रखिए, इस टाइम पीरियड के बाद यहाँ पर जाकर चेक करिए कि डैम जो है वो सही है, अगर मरम्मत की जरूरत है तो उसे मरम्मत की करवाइए। एक विशेषज्ञ मतलब कि एक्सपर्ट का एक पैनल बना के रखिए यहाँ पे, जो यहाँ पर चेक कर सके कि डैम सही चल रहे हैं नहीं चल रहे हैं, इनके अंदर क्या प्रॉब्लम आ रही है क्या नहीं आ रही है, सारी चीज़ें वो जानकर मतलब जानकारी दें यहाँ पर। क्लियर। अब सजा भी है इसके अंदर। देखो दो प्रकार की सजा है, एक तो व्यक्ति अगर काम कर रहा है उसको काम करने नहीं दिया जा रहा, और एक सरकार ने जो कानून बनाए हैं उसका पालन नहीं हो रहा, तो इसके अंदर क्या होगा, तो भैया एक साल की सजा या फिर भैया जुर्माना लग जाएगा या फिर दोनों ही हो सकते हैं। और यहाँ पर शिकायत करेगी सरकार या फिर सरकार ने जो अथॉरिटी बनाई है उसके अकॉर्डिंग ये सारे काम किए जाएंगे। क्लियर। अब क्यों आवश्यकता पड़ी? देखिए आवश्यकता इसलिए पड़ी, देखो हमारे देश में बावन सौ, अभी फिलहाल बावन सौ डैम है, 450 अभी कंस्ट्रक्शन में चल रहे हैं। पूरी दुनिया में बात करूं तो भारत तीसरे नंबर पे आता है, फर्स्ट नंबर पे चाइना है जिसके पास 23,842 डैम है, और उसके बाद यूएसए है जिसके पास 9,261 डैम है, और भारत में 5,254, लगभग बावन सौ के आसपास ही यहाँ पर डैम है, यानी कहें कि तिरपन सौ डैम मान लेते हैं, तो साढ़े चार सौ भी चल रहे हैं। और यहाँ पर भी भारत में सबसे ज़्यादा कहाँ पर है? महाराष्ट्र में आपको मिलेंगे, महाराष्ट्र में आपको मिलेंगे, फिर मध्य प्रदेश में, गुजरात में, छत्तीसगढ़ में, कर्नाटका में, तो ये डैम की संख्या होगी हमारे पास। तो क्या कहा क्या गया कि हमारा देश विश्व में तीसरे नंबर पे आता है डैम के मामले में, मतलब कि हमारे देश में इतने बांध बने हुए हैं। अब यहाँ क्या हो रहा है कि चुनौतियां भी बहुत सारी हैं हमारे पास, प्रॉब्लम्स भी तो आती हैं ना, कोई चीज़ बनी हुई है तो देखो बांध की जो उम्र होती है एक तो उसको लेकर आ रहा है कि भाई एक टाइम पीरियड बाद तो उसमें ऑब्वियसली कमी आएगी। अब जैसे जैसे पुराने हो रहे हैं तो जैसे जैसे नई टेक्नोलॉजी आ रही है तो उसके अकॉर्डिंग इनको कैसे बनाए रखना है, तो ये एक प्रॉब्लम होती है उसको बनाए रखना। और दूसरी बात, जब जो बांध होते हैं तो बांध के अंदर जो पानी होता है ये, तो यहाँ पर जब पानी आ, आता है तो अपने साथ बहुत सारी मिट्टी लाता है, और जिसके कारण इनको ये जो बांध होते हैं इनको पानी को होल्ड करने में प्रॉब्लम आ रही होती है, तो इस चीज़ को भी संभालना होता है। तो ये ज़रूरत पड़ गई कि भी यहाँ जाकर हमें देखना है कैसे क्या क्या प्रॉब्लम आ रही है। अब एक ये चीज़ होते हैं जो ये बांध का जो रेगुलेटर्स होते हैं ना, अब यही जो है वो इसको संभाल रहे होते हैं कि हाँ बांध को कैसे संभालना है। अब इनको इतनी समझ नहीं होती कि जो डाउन स्ट्रीम है तो उसको कैसे ये व्यवस्थित करेंगे, उनको इतनी कोई समझ नहीं होती। विभिन्न कारकों पर, पर मतलब कि विचार नहीं हो रहा है, जैसे कि वहाँ पर जो ज़मीन है उसका कैसे यूज़ किया जा रहा है, या फिर जो रेन पैटर्न है, रेन पैटर्न है उसको सही ढंग से ये समझ नहीं पा रहे हैं। संरचनात्मक विशेषताएं जैसे कि वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है ये उसको समझ नहीं पा रहे हैं, उनको उनके ऊपर इतना ध्यान नहीं दिया जा रहा है। अब देखो बांध में अगर ये चीज़ें ना बनाई जाएं, नेशनल Dam Safety अथॉरिटी अगर ना हो तो इसके कारण बहुत सारी चीज़ें प्रॉब्लम हो सकती हैं, जैसे कि जैसे बांध की जांच करना, उसका डिज़ाइन कैसा है, उसके निर्माण में उसको चलाया कैसे जा रहा है, उसका रख रखाव कैसा हो रहा है। तो अगर ये सब चीज़ें नहीं की जाएंगी तो इनमें कमियाँ हो जाएंगी, इनको हम देख नहीं पाएंगे यहाँ पर, और इसलिए काफ़ी सारी घटनाएं हो सकती हैं। और घटनाओं में उन्नीस सौ सत्रह में पहली घटना हुई थी तिगरा बांध में मध्य प्रदेश में, जहां से एक तरीके की बांध में विफलता का कारण स्टार्ट हो गया था वहां पे। अब फिर उसके बाद अब तक हमारे देश में 2021 तक कहा जा रहा है कि चालीस बड़े जो डैम हैं वो अब तक फेल हो चुके हैं। और अभी हाल फिलहाल में नवंबर 2021 में अन्नामैया बांध जो था आंध्र प्रदेश में वो फेल हो गया, जिसके कारण 20 लोगों की मौत हो गई थी। अब जब डैम, अगर आप सोचिए, अगर एक डैम जो इतनी बड़ी मात्रा में पानी को होल्ड करके रखता है और यहाँ से गेट जो खुलते हैं यहाँ पर पानी जब बाहर आता है, तो अगर ये डैम टूटता है तो कितनी ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट होती है, कितना ज़्यादा वहाँ पर नुकसान होगा, लोगों की जान मान की हानि होगी, यहाँ पर लोगों की डेथ होगी, साथ ही साथ आर्थिक नुकसान भी तो होगा। तो बहुत एक इंपॉर्टेंट इशू है डैम Dam Safety Bill को लेकर। अब क्या है, सरकार चाहती है कि देखो जितने भी बाँध हैं उनके लिए जो उनको रख रखाव के लिए जितने भी उसके मालिक हैं तो उनको एक रूल बनाया जाए, वो सबके लिए एक जैसे होंगे, चाहे वो छोटे हों चाहे वो बड़े हों, कैसी भी प्रकार के डैम हो, उनके लिए एक रूल बनाया जाए जो जहाँ पर सब लागू होंगे। और एक तरीके का कहा गया है कि देखो पानी जो है वो राज्य का विषय है, अभी इसके ऊपर आएँगे कि, कि क्यों इसका विरोध भी हो रहा है, इस विधेयक का विरोध हो रहा है, उसके ऊपर भी हम चर्चा करने वाले हैं। देखिए पानी जो है वो राज्य का विषय है, कहते हैं कि राज्य तीन सूची होती है ना हमारे पास, राज्य सूची, केंद्र सूची और समवर्ती सूची। तो कह रहे हैं कि पानी जो है वो राज्य सूची का है, तो इसके अंदर जो है आप कानून बना रहे हो तो हमारी आ, क्या कह रहे हो कि हमारे पावर कम कर रहे हो, तो ये सरकार के ऊपर इल्जाम लगाया, केंद्र सरकार के ऊपर इल्जाम लगाते हुए कहा गया है। तो कहा गया है कि इसमें ऐसा कुछ नहीं है, यहाँ पर सुनिश्चित मतलब कि एक तरीके का हमने आ, मंच प्रोवाइड किया है कि इससे डैम की सुरक्षा बढ़ेगी। और वैसे भी आ, जो डैम है वो एक नेशनल सेफ्टी के तौर पे देखा जा रहा है, अगर डैम को कुछ होता है तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है यहाँ पर, तो उसको स्टेट की बजाय एक तरीके का सेंटर लेवल पे देखा जा रहा है इसको। और यहाँ पर बाँध को सुरक्षा के लिए काफ़ी सारे प्री और पोस्ट मानसून मतलब कि यहाँ पर कुछ प्रोटोकॉल लागू किए गए हैं, लेकिन वो उस प्रोटोकॉल को कोई कानूनी मान्यता भी नहीं मिली है, मतलब कि चाहें तो करें, नहीं चाहें तो नहीं करें, उनके ऊपर कोई भी कोई कार्रवाई नहीं हो सकती यहाँ पर। अब क्या होता है कि अब तक जितने भी हमारे देश में जो ठेकेदार जिन्होंने ये बनाया था, तो उनको अभी तक उनके बारे में कोई खोज पत्र नहीं की जाती थी कि मतलब कि हाँ ये जो कोई इंसान अगर डैम को बनाने की अपने अंडर ले रहा है, ठेकेदार जो है वो डैम बनवा रहा है, तो उनका कोई एक्सपीरियंस चेक करना या फिर कहें कि उनके बारे में जांच पड़ताल करना, ये चीज़ें नहीं होती थी। लेकिन अब होनी स्टार्ट होंगी। यहाँ पर सुरक्षा के लिए यहाँ पर चीज़ों को ध्यान रखा जाएगा कि अगर बाँध में कोई टूट फूट हो रही है, वो वैसी बनी रहती है, तो उसको लेकर क्या क्या वहाँ पर कदम उठाए गए हैं, क्या क्या रूल हैं, अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो कैसे उसको टैकल किया जाएगा, तो ये सारी चीज़ें इसमें ध्यान रखी जा रही हैं। अब चिंता भी है यहाँ पे, एक तो चिंता ये है कि इसको इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा कि अगर सपोज डैम जो बनाया, कौन बना रहे, देखिए केंद्रीय जल आयोग, मैंने कहा ना सेंट्रल वाटर कमेटी कमीशन, इसने कहा कि मैं बनवा रहा हूँ, मेरे रेगुलेशन होंगे, मैं बनवा रहा हूँ, सारी चीज़ें मैं लगवा रहा हूँ, तो अगर कोई फेल होती है कोई चीज़ तो उसका कारण भी इसे माना जाएगा। लेकिन अब यहाँ पर एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, इंपॉर्टेंट ये है कि अगर कोई चीज़ फेल होती है मतलब डैम से रिलेटेड, तो उसका कारण सेंट्रल मतलब कि सेंट्रल वाटर कमीशन माना जाएगा। अब तो यहाँ पर केस अगर इनके ऊपर किया तो निर्णय कौन देगा, एक तरीके से निर्णय खुद ही देने वाले हैं। मतलब समझो कि कोई व्यक्ति अगर जुर्म कर रहा है तो और उस जुर्म के खिलाफ हमने शिकायत करी तो जज के रूप में भी वही व्यक्ति बैठा हुआ वहां मिला में, तो ये कैसी चीज हुई भाई, आप ही फैसला करने वाले, गलती भी आप करने वाले, फैसला भी आप ही करने वाले, तो ये चीजें नहीं चलेंगी ना।
अब यहाँ पर क्या हुआ, कोई उत्तर नहीं है, अगर कोई चीज़ टूट रही है, फूट रही है तो उसका भुगतान के लिए यहाँ पर कोई उत्तर नहीं देने को मिलेगा हमें यहाँ पे। अब यहाँ पर जो तमिलनाडु का विरोध करना आ रहा है वो ये है कि तमिलनाडु कह रहे हैं कि देखिए आप जो हैं वो फेडरल सिस्टम में, फेडरल जो हमारा संघीय ढांचा है उसके अंदर हस्तक्षेप कर रहे हो। हस्तक्षेप का मतलब है देखिए पानी जो है वो एक तरीके का केंद्र का मतलब राज्य सूची का विषय है। जैसे राज्य सूची के अंदर आता है ना पुलिस, पुलिस राज्य सूची का विषय है, आप उसके ऊपर कानून नहीं बना सकते। तो यहाँ पर आप कानून बनाकर हमारी पावर कम कर रहे हो, तो इसलिए यहाँ पर ए I D M के के जो इन्होंने अपोज किया है इस चीज़ को, सेफ्टी बिल को, लेकिन ये पास हो चुका है। क्योंकि मैंने कहा ना, ये जो इनका पॉलिटिकल वे से देखा जाए तो कि हाँ ठीक है, बेशक ये एक राज्य सूची का विषय है और इसके अंदर कानून बनाया गया है, लेकिन अगर आप देखें तो जो ये जो चीज़ है विधेयक जो पास हुआ है इसके अंदर ये जो बात की गई है कि जो बांध की जो सुरक्षा है वो केंद्रीय स्तर पर देखी जा रही है, ना कि राज्य स्तर के ऊपर, नेशनल सेफ्टी के तौर पे उसको प्रायोरिटी दी जा रही है। तो गवर्नमेंट का ये कहना है कि हमने तो उसको एक पूरे देश के सुरक्षा के हेतु हमने उसको देखा, ना कि एक राज्य सूची या सेंटर सूची के तौर पर। अब यहाँ पर एक चीज़ कही गई है, देखिए कुछ चीज़ों को आप जान लीजिए। आर्टिकल 246 है और 246 के अंदर एक एंट्री है 56 और एंट्री है 97, उसके अंदर कुछ कानून दिए गए हैं। और देख हालांकि जो जल जो है, मैंने कहा ना पानी जो है वो राज्य सूची का ही विषय है, जो एंट्री नंबर 17 में आपको रखा गया है। देखिए एंट्री नंबर राज्य सूची की एंट्री नंबर 17 में जल हो गया, जल से आपूर्ति या फिर सिंचाई होगी, नहरें होंगी, जल को निकालना, तटबंध हो गया, जल को इकट्ठा करना, जल शक्ति, ये सारी चीज़ें जो हैं वो राज्य सूची की एंट्री नंबर 56 के अंदर उसके अधीन रखी गई हैं। ठीक है, यहाँ पर क्या है, ये चीज़ें तो हैं, लेकिन एक जो चीज़ यहाँ पर ये कहा गया है कि मतलब कि राज्य ही कानून बनाएगा, ये एक तरीके का ये कहता है। लेकिन एक चीज़ और यहाँ पर बोली गई है कि अगर सार्वजनिक हित में कोई चीज़ हो रही है, मतलब कि देश के कल्याण के अंदर कोई चीज़ हो रही है, तो उसके ऊपर सेंटर जो है वो अपना कानून चला सकती है, अपने मतलब कि अधिकार ला सकती है, वहाँ पर कोई चीज़ विधेयक जो है वो पास कर सकती है। और 246 संसद को संविधान की सातवीं सूची में संघ की सूची एक में सूचीबद्ध किसी भी मामले पर कानून बनाने का अधिकार देता है। एक चीज़ को ध्यान रखना है। और ये एंट्री नंबर 97 ये कहती है कि सूची 2 और सूची 3 में जितने भी कानून है, मतलब कि उसके ऊपर कानून बना सकती है केंद्र सरकार। तो ये सब चीज़ें यहाँ पर बोली गई हैं, जिसके अंदर मतलब कोई कोई टैक्स टैक्स ना हो उसके ऊपर ये कानून बना सकते हैं। अब यहाँ पर क्या है, देखो चूंकि बांध जो है वो उसकी सुरक्षा काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और काफ़ी चीज़ों के ऊपर निर्भर करती है कि मैंने कहा ना वहाँ पे आप कहीं पर भी बांध बना रहे हैं तो वहाँ पर आप देखिए कि मानसून कैसा है, वहाँ पर वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, वहाँ पे वहाँ पे ज़मीन किस तरीके से यूज़ की जा रही है। तो वहाँ पर पर्यावरण को ध्यान में रखते हुए इन चीज़ों को देखा जाता है कि आप बांध कैसे बना रहे हो। तो बदलती जैसे जलवायु है उसके साथ पानी के जो मुद्दे हैं उनका बहुत अच्छे से और सटीक वे से उनका यूज़ करना ज़रूरी है। ठीक है, राज्य राज्य के जो सिंचाई विभाग है और केंद्र केंद्रीय जल आयोग है, इन दोनों को एक साथ मिलकर रहना होगा। ऐसा नहीं है कि आप मेरे अधिकार कम कर रहे हो, आप मेरी पावर कम कर रहे हो, ये ऐसा नहीं चलेंगे ये चीज़ें, आपको एक साथ मिलकर आना होगा, तो ये चीज़ें सही होंगी यहाँ पे। ओके, और बांध की माँ जो विफलताएं हो रही हैं, अब इसके लिए एक सही ढंग से तंत्र बनाइए। ऐसा नहीं है कि आप कह रहे हो कि अगर कोई फेल होता है तो हम ही उसकी जिम्मेदारी लेंगे और फैसला भी हम ही सुनाएंगे, तो ये चीज़ें नहीं होंगी, क्योंकि आप किसी को पैसा देकर आप उसकी जान माल की भरपाई नहीं कर सकते हो। आप मतलब कि पैसा दे दिया आपने, ठीक है, उसको नुकसान, आर्थिक नुकसान हो तो वो ठीक है, लेकिन अगर किसी की जान चली जाती है तो उसकी जान की कीमत पैसे से नहीं तोली जा सकती, तो ये बात है। तो ये जो चीज़ें थी आज आपके लिए मैंने रखी हैं ताकि आप लोगों को समझ में आए कि जो डैम, Dam Safety Bill जो है वो क्या है और ये पास कैसे हुआ, इसका विरोध क्यों हो रहा है, विरोध होने का रीज़न भी मैंने आपको बताया, और ये जितनी भी चीज़ें हैं आप लोगों को पीडीएफ के रूप में मिल जाएंगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिलेगा टेलीग्राम का, फेसबुक ग्रुप का और फेसबुक पेज का, जाकर ज्वाइन कर लीजिए। तो ये सारी चीज़ें आपको वहाँ पर मिलने वाली हैं, आपको कोई लिखने की भी जरूरत नहीं है, जितनी चीज़ें हैं वो सारी की सारी आपको वहाँ मिल जाएंगी। तो बस आज के लिए इतना ही था। अरे जाते जाते तो एक बात तो भूल गया, वीडियो पसंद आई तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, और ज़्यादा ही पसंद आ गई हैं तो भैया क्या कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं वीडियो को भी और चैनल को भी। Thank you for watching this video.